नमस्कार विद्यार्थिमित्रो वर्चियल ट्रास्ट्रूम ट्रेनिंग सेंटर मां आप सवनू आर्दिक स्वागत छे मुँ आर्बी बेडा सुपर्वाइजर इंस्ट्रेक्टर गोंडल आई टिय आजनों आपडों विशेई से थ्री फेज ट्रांस्पोर्मर ट्रांस्पोर्मर ना नाम पर्थिनाज ख्याल आवे छे के ते ट्रांस्पोर्मर करवानू कारिय करे छे कोई पन सर्कीट माथी समान फिकवन छे एक सर्कीट माथी बिजी सर्कीट माँ पावर नू कन्वर करता इलेक्टिक ना स्टेटिक दिवाइस ने ट्रांस्पोर्मार के वामा आवे छे ट्रांस्पोर्मार उल्टेज माँ वतारो के घटारो करे छे तेज रिते ते करंट माँ पन घटारो के वतारो करे छे आ प्रोसेस दर्म्यान पावर ना मुल्यमा कोई फेरफार थातो नती थ्रीपेट ट्रांसफोर्मनी रचना सिंगल पेट ट्रांसफोर्मनार जेवीच छे थ्रीपेट ट्रांसफोर्मनार पेला सिंगल पेट ट्रांसफोर्मनार नो उप्योग थातो सिंगल फेट ट्रांस्पोर्वन नी सर्कामनी मा त्रोन सिंगल फेट ट्रांस्पोर्वन ओपियोग करवा गरता त्री फेट ट्रांस्पोर्वन ओपियोग करवा थी ते जग्या ओची रोके छे तेमा तेनु किमत मा बन सस्ति बड़े छे, बंदाट का किमत कोस्ट बन ओची रे छे, तो आ थ्रीफेज ट्रांस्पूरूर ना सिंगल फेज ट्रांस्पूरूर छे फाइदा छे, अवे आपडे थ्रीफेज ट्रांस्पूरूर नी इलेक्रिक सिस्टम नी अंदर कईकी जगे रिक्वाइर्मेंट छे ते जोईशू थ्रीफेज सिस्टम ने अंदर पावर जनरेट थाई छे 11 केवी ने आसपास तो जनरेटिंग स्टेशन थी ट्रांस्मिशन करवा माटे ट्रांस्फर्म और जारा वोल्टेज ने स्टेप अप करी आने ट्रांस्मिशन लाइन माँ पाव पावर ने ट्रांस्मिशन करवा माँ आवे छे आने आ वोल्टेज ट्रेप अप ट्रांस्पर्म द्वारा करवा माँ आवे छे वोल्टेज माँ वोल्टेज ट्रेप अप था छे तो करेंट माँ घटाडो था छे करन्टमा गटाडों थवा थी तार नी साइजमा गटाडों थाशे आन्ने ट्रांस्मीशन खर्च घट छे आन्ने लोशिसमा बन गटाडों थाई छे अवे आपडे ट्रांस्परूर्ण ना सिधान्त जोईशू, सिधान्त ने PPT इमेज जोशू आपडे तो तमें जोईशको छो, कि बे कोईल आपेली छे, तेमा फर्स्ट कोईल ने अल्टरनेटिंग सपलाय आपपा मावे छे तो तेमा मेगनेटिक फिल्ड उत्पन धाई छे, ने सेकनरी कोईल मा ते मेगनेटिक EMF इंडियोस थाई छे, ने इंडियोस थातू मेगनेटिक EMF नू प्रमाण, फ्लक्स ना चंप्रमाण मा रहा छे, आर इते ट्रांस्पूर्मार मीचल इंडेक्शन ना सिधान पर कार्य कर अवे अपड़े नेक्स्ट ट्रांस्पूर्मार नी रचना जोए, तो ट्रांस्पूर्मार नी रचना मा मुख्य बे भाग छे, कोर औने वाइंडिंग, आ कोर तमें जोई सको छो, E टाइप, I टाइप, L टाइप कोर छे, तो आ कोर ने भेगी करी, एनने लेमिनेट करी, ए तेनी उपार वाइंडिंग करवा मावे छे, दरे कलेम उपार अलग अलग वाइंडिंग करवा मावे छे, कोर छे, ते मेगनेटिक पाथ पन पूरो बाड़े छे, नेक्स्ट अपड़े वाइंडिंग ट्रांस्पूर्मार नी वाइंडिंग जोशू, तो वाइंडिंग मा ट्रांस्पूर्म ने अंदर बे वाइंडिंग वोई छे, प्राइमरी साइड वाइंडिंग अने सेकनरी साइड वाइंडिंग, तो प्राइमरी वाइंडिंग ना उच गुण माचा धरावता कोपर के एलिमन्या तार माथी बनाव मावे छे, तार नी जाड़ाई तेमाथी प आउय चेड़ा ओए छे आ दरेख 6 छेड़ानू अलग अलग सिस्टम थी जोडाण करवा माव्य चे अवे प्राइमरी साइड जे वाइंडिंग छे तेने उच वल्टेज वोई तो ते ने सेकनरी साइड इठी उच वल्टेज वोई तो एवा ट्रान्सफरोरम ने अपडे स्टेप आप ट्रांस्पुर्मनी अंदर प्राइमरी साइड आटानी संख्या ओची वही छे अने सेक्निर साइड आटानी संख्या वदार वही छे नेक्स्ट आपडे तेनी एक फीगर जोईस्ट हुए मा तमें जोईस सको छो के एक कोर नी लीम उपार अलग अलग तमें जोईस कोछो फेज A, फेज B और फेज C और अबसी नेक्स्ट आपडे ट्रांस्पुर्मना गुणोतर जोशू तो सेक्निरी वोल्टेज आने प्राइमरे वोल्टेज ना गुणोतर ने ट्रांस्पुर्मनना गुणोतर के वा मा आवे छे तमें जोईस कोछो एक्वे ज़्यां NS छे ते secondary winding ना turns छे, NP छे इı primary winding ना turns छे, VP छे इı primary voltage प्रती फेच छे, VS छे इı secondary voltage प्रती फेच छे, IS छे इı secondary current छे, अनी IP छे इı primary current छे जब प्राइमरी AC वल्टेज आपक मावे प्राइमरी साइड त्यारे alternatives current circulate थाई छे ज़ंडे परिणाम सवरुपे alternating flux circulate थाई छे आना लिदे प्राइमरी मां फ्लक्स EMF इंड्यूस थाई छे जैने बेक EMF केवा मावे छे ते एटला वोल्टेज नो विरोत करे छे आरी ते इंड्यूस थता वोल्टेज नो मुल्य आस्रे लगाडवामा आवता वोल्टेज जेटलूज वोई छे अवे तो सप्लाई वोल्टेज वीपी वोई तो इंड्यूस थता वोल्टेज एपी औने जो एनपी प्राइमरी आटा नी सेंख्या वोई तो एए एपी औने एनपी आटाओं में इंड्यूस थता वोई छे अटलेके एक आटा दी डेलेके प्रती आटा दी इंड्यूस थता वोल्टेज एपी अपून एणपी वोल्ट छे अवे आ प्राइमरी फ्लक्स सेकनरी में मन सर्कूलेट थाई छे अने इंडियूस थता एमेफ नो गुणो तर नो उप्योक सेकनरी साहिट माटे बन करवामा आउस छे अवे जो कूल सेकनरी आटा नी संखे एनेस वोई तो सेकनरी माँ इंडियूस थत्व एमेफ एस बराबर एनेस मल्टिबला एक आटा माँ इंडियूस थता वोल्टेज इक्वल टू एनेस मल्टिबलाई एपी अपून एनपी मिचल इंडियूस थाई छे आव वोल्टेज पन प्राइमरी वोल्टेज नुँ वीरोत करतु वोई छे अटले के एस बराबर एनेस गुणा एपी अपून एनपी अत्वा एस अपून एपी एनेस अपून एनपी इस इक्वल टू के तेने ट्रांसफोर्म नो गुणोत तर केवामा आवे छे अवे जो के greater than one होई तो तेने step up transformer के हे छे अनने के less than one होई तो एने step down transformer के हे छे step up transformer ने अंदर primary side आटा नी सेंख्या ओची होई छे ते गुणोत तर उपरती ख्याल आवे छे आपने secondary एनेस अपून एनपी एडले secondary ना आटा पहेंगा primary ना आटा जो तो एक थी वधारे आवे तो secondary side आटा नी सेंख्या वधारे वोई तो तेने step up transformer के वाई अने चो एक थी वध चो आवे तो तेने step down transformer के वामा आवे छे नेक्स्ट आपड़े ट्रांस्पोर्मन ना पार्स जोईश भागो तो तमे आ इमेज नी अंदर जोईश हो जोईश कोश वागी फूल इमेज चे ट्रांस्पोर्मन नी उपच जे छे ते oil level indicator छे फर्स्ट नेमबर उप़र तमे ओल फिल्टर प्लक छे कंजर्वेटर टेंग छे आ देखाई ते कंजर्वेटर टेंग छे पसी कोंटेक थर्मोमीटर छे ते आ जग्या पर छे पच्छी बुक कोल्च रिले छे पच्छी रेटिंग प्लेट छे टर्मिनल बोक्स छे ते आ जग्या पर छे कोर्यूगेटर टेंग छे अने आ तेमना विल्ज छे नीचे देखाई ते नेक्स्ट आपड़े ट्रांस्पोर्मन ना स्पार्ट जोईश्यू पार्ट्स तो यह पच्छी बुक कोल्च रिले छे अने आपड़े ट्रांस्पोर्मन ना पार्ट सामा जोईश्यू विडियो ने अंदर तमें जोईश्यू ते उपर छे देखाई से ते टर्मिल छे एस्टी एन एल्टी लो टेंचन न अने आई टेंचन टर्मिल निकेडे चे आमा ट्रांस्पोर्मन ने प्राइमरी सप्लाई अने शेक्रνοिश्यूम आवे चेamasत खेमीले आपड़े चीन, लोईटेकर छे यांदे चेज़े रेडियें पच्छी जे देखाए ते एक्स्प्लोजन वेंट ते पन एक त्यारे अंदर वानु दबान वदे त्यारे तेमा डायाफ्रेम वोई तेना टूटी जाई छे अन्दर नू प्रेसर वोच्छू गरे छे कंजर्वेटर टेंग छे आया बुक्रोड रिले छे टेप चंजर छे तो आतमे जोईस कुछ बूस्ची इंग ने अवे आच ए देखाए अंदर ते ट्रांस्पूर्मन नू वाइंडिंग छे कोर नी उपर त्रणे फीद नू वाइंडिंग करे लू छे आर इतनू वाइंडिंग माची रेपिंग गाड़ी ने बारना टर्मिनल मा कनेक्शन करवाम आवे छे ने तिया सप्लाइ देवाम आवे छे आ देखाए तिया लेमिनेटेट कोर छे तमे बौँ एवस्ची तरी ते जोईस कुछ वाइंडिंग जे लो वल्टेस साइट नू वाइंडिंग छे तेमा टर्ण्स्निशन ख्या उच्छी आशी लो वल्टेस साइट ना टर्मिनल आपने देखाई छे जा रेड कलर थी देखाई ते टर्ण्स्पूर्मिन नी कोर छे तेना अत्रणै लेम उपार वाइंडिंग करेलू छे प्राइमरी साइट अने सिकनरी साइट नू वाइंडिंग करेलू छे यलो कलर नू देखाई ते आई वल्टेस साइट नू टर्मिनल छे जोई सकोशोद में साइन वेव देखाड़े छे चे अल्टरनेटिंग करेंट मा ट्रांस्पूर्मिन ने आपड़े DC सप्लाई चाथे जोड़ी न दी सकता तो आपड़े वीटियो मा ट्रांस्पूर्मिन भाग जोया छेले साइन वेव देखाड़े ता तेमा आपड़े जोयू तो DC सप्लाई ने अंदर डाइरक करेंट होई छे ते आपड़े प्राइमरी साइड सप्लाई आपए तो तेमा भीरोत प्रतिचालक बढ़ उत्पन थतु नथी ते थी अने वाइंडिंग नू रेजिस्टन्स पन वच्छ होई छे तो एकदम करन्ट बदी जवा थी ट्रांस्पूर्म नी प्राइमरी साइड नी कोयल बढ़ी जाई छे तो आपड़े डिसी सप्लाई थी ट्रांस्पूर्म उप्रेट करी सकता नथी अब आपड़े नेक्स्ट चोई ए इमेज तो एक ट्रांस्पूर्म ना भागवो छे तेमा दमें चोईस कोज़ों आयां हैं कंजरवेटर टेंक छे पंजरवेटर टेंक ते में टेंक अने एक साइड में टेंक साथ ही जोडेल वही छे औने मीजी साइड ब्रिदर साथ ही जोडेल वही ज्यारे ते फूल लोड वोई छे त्यारे दिना टेंपरेचर मा वदारों थाई छे ने टेंपरेचर मा वदारों थावा थी बाइडिंग नी इट छे ते ओएल मा जसे ने ओएल गरम थाशे ने ओएल नूँ कद बच्छे तो ओएल नूँ कद बच्छे तो ओएल नूँ कद फेज रही थाई आने पाची आऊशे आरी ते कंजरवेटर ट्रेंग थे टे वर्किंग करें चे ब्रिद्दर तमें जोई सको चुँ आया देखाए ते ब्रिद्दर छे ब्रिद्दर नूं कारिया ज्यारे ओएल गरम थाए अने एर बारे निक्रे छे तेने ओएल ने बारे चाई छे अने ज्यारे पाच्छू जेत श्तितिमा ओएल आवे ते बार नी आवा छे ते बेज रह इतरे इल्ला माटे ब्रिदर नुम फंक्षन चे ब्येज रहित एर फिलब करवानू ब्रिदर नी अंदर सिलिका जेल वोई छे सिलिका जेल नो रंग भूरो वोई छे त्या सुदी ते सारी कंडिशन मा गानाई छे त्यारे पिंक कलर थाई त्यारे तेने सुखवी औने आपड़े फरी फुपियो करी सकिये छे हवे तमें आया जो छो ते ब्रुकोज रिले छे ब्रुकोज रिले ते गंजरवेटर टेंक औने में टेंक नी वच्चे चोडेल छे तो नेक्स्ट आपड़े में दोसु रुकोज रिले ने तो रुकोज रिले एक प्रोटेक्टिव डिवास छे ते ट्रांस्पोर्वन नू रक्षन करे छे ज्यारे कोई आर्किंग थाई टंस नी बच्चे इंस्टुलेशन खराब थाई त्यारे जे गेस ना वेपर राज छे ते आ फ्लोट उपर आउशे आया मर्कुरी स्विस्ट चे आ कोंटेक्ट थावा थी आलाराम ने सर्किट मर्चे तो ए गेस ना जे फ्लोट चे वेपर राज छे ते आया जमाश था थाशे अनि तेना थी आ कोंटेक्ट थाशे कोंटेक्ट थावा थी आलाराम मर्चे ने गटाडी ने जेते बेवस्तित परिस्तित मा लाव छे ती बुच्छी जारे अंदर कोई सोट सर्कीट थाई के अर्थ फोल्ड थाई त्यारे डाइरक घीट बती जाई छे ने गरम अवा एर थी डाइरक आप पूंटे कलोज थाई छे अने सर्कीट बेकार ट्रीप थाई छे अने ट्रांस्पूर्मन्नू रक्षान करे छे नेक्स्ट आपडे ट्रांस्पूर्मन्नू रेटिंग जोशू सामने निते ट्रांस्पूर्मन्नू रेटिंग केवियमा करवामा आवे छे ने आउट्पूट सक्ती ओई छे केवियमा केवियमा बराबर वीटू इन्टू Q I V Ajos Q I A Q B V I A Q I A S Q I A S Q Q I A S Q I A S करंट अने केविये जानी सकाई छे नेक्स्ट आपडे ट्रांस्पोर्मर्नी कार्य देख्षता जूछू आउट्पूट पावर अने इन्पूट पावर वच्चेना गुणूत्तर ने ट्रांस्पोर्मर्नी कार्य देख्षता एफिसेंसी केवा मावे छे कार्य दक्सता is equal to output power upon input power into 100 next equal to output power upon output power plus losses into 1000 loss मा आपड़े iron loss अने copper loss आऊशे next आपड़े ट्रांस्पूर्मान नू रेग्यूलेशन ज्यारे ट्रांस्पूर्मान ने primary voltage स्थीर राखी secondary पर load वदार वाम आवे त्यारे load वदवाथी voltage मा गटाड़ो थाई चे आम no load तो full load सुधी ना voltage ना फेर फार ने ट्रांस्पूर्मान नू रेग्यूलेशन के वाम आवे चे secondary ना load voltage चे अने V छे ए secondary नो full load voltage चे ले ट्रांस्पूर्मान नू रेग्यूलेशन चे त्या no load to full load नू full load voltage चे ट्रांस्पूर्मान ने cooling system ट्रांस्पूर्मान ने अंदर iron लोस अने copper लोस थाई चे त्याची heat उत्पन धाई चे कोपर नरोस ने लिदे winding गरम थाई चे आगर्मी जो बाहर फेक्वाम ना आवे तो ट्रांस्पूर्मान वाइडिंग नू टेंप्रसर अमुक अहद करता वदी जाई चे वाइडिंग ने insulation नुक्सान थाई चे आने ट्रांस्पूर्मान माथी अधिक प्रवा पचार थाई चे सेवटे ट्रांस्पूर्मान बढ़ी जाई चे आ माटे कूलिंग नी व्यवस्तार आख़ी जरूरी चे ट्रांस्पूर्मान ज्यारक फूल लोड उपर वोई त्यारे तेना बाइडिंग ने अंदर थी प्रवीज प्रवानू मुल्य कूबज वजारे वोई चे कूलिंग माटे नी बदी व्यवस्ता चे ट्रांस्पूर्मान ज्यार कूलिंग माटे एर ओयल अथ्वा लिक्वीड गेस नू उप्योग थाई चे आग कूलिंग मीडियम ट्रांस्पूर्मान संपर्क माँ चे उपर कूलिंग मीडियम आटेनू सर्कूलेचन नेच्राल फोर्स बड़ पुरवक वही सके चे नेक्स्ट आपडे कूलिंग मीडियम ने पन ठंडू करवु जरूरी चे जे अवा थी अत्वा पाणि थी ठंडू करवामा आवे चे अने कूलिंग मीडियम माटे वापरवामा आवतू मीडियम ने सर्कूलेचन नेच्राल फोर्स बड़ पुरवक वही सके चे ट्रांस्पूर्मानने कूलिंग व्यवस्ता दर्शाव माटे 2 के 4 अक्सर दर्शाव माँ आवे चे चोट फोर्मनी अंदर दाख्ला तरेके अन तो नेच्राल एर कूल्ड ओ एन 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 एटले के कूलिंग माटे ओल वपराई चे अने तेनु सर्कुलेशन नेत्राल चे ओएल एर थी ठंडू थाई छे ओएन एप कुलिंग माटे ओएल वप्राई छे अनि सर्कुलेशन नेत्राल चे ओएल ने एर थी फोर्स थी कूल करवा मावे छे विवीत प्रकार्ना कुलिंग सिस्टम नी वेवस्ता छे नेत्रल एर कुलिंग आप बदती ओची केपिसिटी वाड़ा ट्रांस्पोर्मोर मा ओप्राई छे कुलिंग मीडियम हवा अने तेनु सर्कुलेशन नेत्रल वोई छे नेत्रल रेल कूलिंग सिस्टम छे ते उच्छा के भी यह वाड़ा ट्रांसुनौर्ण नियांडर भोप रहे छे पची एरब्लाष्ट कूलिंग छे आमा पंखानी मदर्थी ट्रांसुनौर्ण पर बहबा फेकवा माँ आवे छे एनने कुलिंग राख्वामा आवे छे नेट्रल ओयल कुलिंग O-N-A-N ट्रांस्परोन कुलिंग माटे ओयल छे कुलिंग माज्यम दरिके ओयल छे एनने तेने सर्कुलेशन नेट्रल छे एटले के गरम ओयल उपर जही नडी द्वारा ठंडू थाई निचे आवे छे ओयल अवाने लिदे नेट्रल कुलिंग थी ठंडू थाई छे एनने पच्चास केवी एसुदी केवी एसुदी नी ट्यूब वपराती नथी 300 केवी एसुदी नी ट्यूब अथवा रेडियेटर्स वापरी शकाई छे नेट्रल ओयल कुल्ड एर ब्लास्ट प्रकार नूँ कुलिंग O.N.E.P. आ प्रकार नूँ ओयल कुलिंग तरिके वपराय चे तेनू सर्कुलेशन नेट्रल से तथा ओयल ने ठंडू करवा माटे तेनी नडि उपर अवानो ब्लास्ट पंखानी मदत्ती फेक्वा मावे छे फोर्ष ओयल कूल्ड नेत्रल एर प्रकाननू कुलिंग ODN आमा ओयल थी कुलिंग थाई छे परन्तु ओयलनू सर्कुलेशन पंप थी थाई छे तता ओयलने ठंडू करवा माटे नेत्रल एर आमा कुलिंग माटे ओयल छे आने एननू सर्कुलेशन फोर्ष प्रकाननू से आ माटे पंप वापरवा मा आवे छे परन्तु ओयलनू कुलिंग एर वड़े थाई छे आने एर नू सर्कुलेशन नेत्रल छे फोस्ट एर फोस्ट वोटर नेच्रल एर प्रकार्न मा आमा कुलिंग माटे ओयल छे तेनु सर्कुलेसन प्रम्थी फोस्ट प्रकार्नू छे ओयल ने पाणी वडे ठंडू करवा मावे छे ने पाणीनु सर्कुलेसन फोस्ट प्रकार्नू छे पाणी हवाने लिदे कुद्रते ठंडू थाई छे ट्रांस्परमर ओयल रिव ते ट्रांस्परमर ने अंदर सुम कारिय करे छे तेनमा आपड़े जोसु ट्रांस्परमर ने ठंडू राखे छे वाइंडिंग ने इंसुलेसन पुरू पाड़े छे त्यारे प्राइमरिय ने सेकर्नरी वाइंडिंग वोई छे, फेज त्राणे फेज बच्चे, तो तेहां इंसिलेशन तरीके, ट्रांस्पोर्मर्मर ओयल नू मातियम वोई छे, धूड अने बेज सामे वाइंडिंग ने रक्षन आपे छे, ओयल नी डाइलेक्रिक स्टेंद उ पूचे योवी जोए आ ट्रांस्पोर्मर माते ना रिक्वाइरमेंट छे, ट्रांस्पोर्मर ना लोसिस, ट्रांस्पोर्मर नी अंदर कोर वपराई छे, तेनी अंदर आयर ने लोस, कोर मा उपसिस तता प्रत्यावर्ति सुम्गे सेत्र ने कारणे, कोर मा हिस्टेरेसिस अ प्रोपोर्शनल टू फ्लक्स बी मेक्जिमाम स्क्वेर इन्टु एप फिक्वन ची तो अच्चर ववा थी आ बन्ने लोस कोर्णा फ्लक्स नी घंता उपर आधार राख छे त्या लोस इस चे कोपर लोस कोपर लोस ट्रांस्पूर्म ना वाइंडिंग मां उपस्ती थता लोस ने कोपर लोस के वाम आवे छे फुल लोड पर कोपर लोस आईवन स्क्वेर आरवन प्लस आईटू स्क्वेर आटू लोड वद्ता कोपर लोस वद्ये छे आ लोस ट्रांस्फुर्ण ने स्वोर्ट सर्कीट टेस्ट द्वारा जाणी शकाई छे आ लोस कोपर लोस छे ते डायरक्ली प्रोपर्परोशनल टू करंड जेम वचे तेम आ लोस वचे वाईंडिंग नू जे माट्रियाल छे तेनू रेजिस्टन्स तो फिक्स जासे शोट सर्कीट द्वारा ट्रांस्पर्मनी शोट सर्कीट द्वारा कोप्पर लोज जाणी शेकिये छे अने आयरेल न लोज जाणवा माटे आपड़े ओपन सर्कीट टेस्ट लेवो पड़े छे तो मित्रो आपड़े ट्रांस्पर्मना लोसिस जोया वे ट्रांस्पर्मनी आजे आपड़े थ्रीपेट ट्रांस्पर्मना भागो तेनो कार्य सिधान्त रच्ना अने लोसिस कूलिम सिस्टम वगेरेनों अप्यास केरो आप सवे बने सामपडियो ते बडल कुपकुपाबार बन्यवाद